नमस्कार दोस्तों आज हम लोग कॉम्पेरिजन करने वाले हैं वीगल और बैसेट हाउंड के बीच में कॉम्पेरिजन करके देखेंगे कि दोनों में से कौन सा डॉक ब्रीड ज्यादा बहतर है और तो चलिए स्टार्ट किया जाए ओरिजिन बीचल का ओरिजिन इंगलेंड से है तो यहीं पे बैसेट हाउंड का ओरिजिन फ्रांस से है पॉपुदार्टी रैंक बीचल की पॉपुदार्टी रैंक 6 है और बैसेट हाउंड की पॉपुदार्टी रैंक 39 है Size बीगल Small Size के होते हैं तो वहीं पे 20 ठाउंड Medium Size के होते हैं Trainability बीगल को train करना थोड़ा Easy होता है तो वहीं पे 20 ठाउंड को train करना थोड़ा मुश्किल होता है Users Rating Users Rating में बीगल को 5 stars out of 5 stars मिले हैं तो वहीं पे 20 ठाउंड को भी 5 stars out of 5 stars की Users Rating मिली है Price बीगल का एक puppy 10 to 13,000 के बीच में मिल जाएगा तो वहीं पे 20 ठाउंड का एक puppy 60,000 to 70,000 के बीच में मिल जाएगा Height बीगल में मिल्स की हाइट 36 cm to 41 cm तक की होती है और फिमेल्स की हाइट 33 cm to 38 cm तक की होती है तो वहीं पे 20 ठाउंड में मिल्स की हाइट 30 cm to 38 cm तक की होती है और फिमेल्स की हाइट 28 cm to 36 cm तक की होती है Weight बीगल्स में मेल्स की वेट 10 तू 11 केजिस तकी हो सकती है और फिमेल्स की वेट 9 तू 10 केजिस तकी तो अहीं पे बैसे ठाउंड में मेल्स की वेट 23 केजिस तू 29 केजिस तकी हो सकती है और फिमेल्स की वेट 20 केजिस तू 27 केजिस तकी हो सकती है बारकिंग Beagle बहुत ही ज्यादा बार करते हैं तुलौपाईपे बैसे ठाउन मीडियम बार करते हैं Playfulness Beagle बहुत ही ज्यादा खेल कुद में इंट्रेस्ट रखते है तुलौपाईपे बैसे ठाउन को खेलना कुदना बहुत ही कम पसंद होता है और ये थोड़े lazy nature के होते हैं grooming दोनों ही dog breed को short coat होने के कारण बहुत ही कम grooming करवाने के जरुवत परती है watch dog ability beagle और basset hound दोनों ही बिलकुल भी अच्छे watch dog और guard dog नहीं होते हैं क्योंकि ये size में small होते हैं और बहुत ही friendly और calm nature के होते हैं social need beagle और basset hound दोनों को ही ज़्यादा socialization करवाने के जरुवत नहीं परते हैं क्योंकि ये बहुत ही friendly, familiar और cool nature के होते हैं और ये size में बहुत ही small होते हैं biting potential beagle की biting potential low है तो ये पर basset hound की biting potential low ही है ये दोनों ही dog breed किसी को bite नहीं करते हैं apartment friendly beagle और basset hound दोनों को भी आप किसी भी और कैसी भी size के apartment में असानी से रख सकते हैं इनको apartment में रखने से आपको कोई भी problem नहीं आएगी intelligence rating beagle को intelligence rating में two stars out of five stars मिले हैं तो ये पर basset hound को one stars out of five star मिले हैं इसका मतलब ये दोनों ही dog बिलकुल भी intelligent नहीं होते हैं temperament, beagle की temperament loving, independent, intelligent, friendly, liviable, gentle और sweet होती है तो वहीं पर basset hound की temperament friendly, affectionate, devoted, gentle, tempered, sweet होती है coat and colors beagle short coat के होते हैं और ये tri color में पाई जाते हैं black, white, red और black, tan, red तो वहीं पर basset hound ये भी short coat के होते हैं और ये black, gray, tan, red, white, brown और tri color में पाई जाते हैं तो याडो आज का comparison हमारा यहीं पर समाप्त होता है आप लोग को ये दोनों में से कौन सा dog breed ज़्यादा बहतर लगता है comment में जरूर बताना फिर मिलेंगे हम लोग अगली वीडियो में आज के लिए बाई बाई